नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके चलिंग राइट वेस्टी में दोस्तों ये सेशन जो है मैथमेटिक्स का है टेंथ क्लास की है और हम लोग त्रिकोडमिती पड़ रहे थे तो त्रिकोडमिती का जो है 8.1 चल ला है जिसके आपके 6 कोशन हो गए थे और आप चलत स्कूरी ठीटा इनका मान बताना है तो ठीक है पर ये निकालने स्पैले दोस्तों आप लोग कुछ फर्मूल जात करने होंगे ये ये सीप पहला फर्मूला क्या है sin square theta plus cos square theta बराबर होता है ठीक है याद रखना आपको sin square theta plus cos square theta बराबर किनना होता है एक के बराबर होता है दूसरा आपका formula क्या है 1 plus 10 square theta बराबर 6 square theta 1 plus 10 square theta बराबर 6 square theta तीसरा बराबर होता है आपका 1 plus काट इसकूयड ठीटा बराबर होता है काश रिक स्कूयर ठीटा यह आपके तीन फर्मूल के ठीक है यह दिव हम यहां से निकालना चाहिए साइन इसकूयर ठीटा बराबर तो वन माइनस यह भाइ कोस स्कूयर जो आपका उधर जाएगा तो क्या एक फर्मुली हो जाएगा यह हो जाएगा इसे का से हम को स्क्यूर बराबर निकालें तो वन माइनस साइन स्क्यूर ठीटा तो यह आपका एक इसका हो गया और एक इसका हो गया तो यह तीन फर्मुली एक फर्मुली से बन गए ठीक से मिसिक बरा से हम इसको भी निका टेटा बराबर, टेन स्कूर्ट ठीटा, यह की हो गया, ठीक? इससी पकार से इसका भी निकालेंगे, तो क्या हो जाएगा आपका, कोस स्क्वेर, ठीटा माइनस, कोस एक, यहां पे ऐसे हो जागा दूस्तों, इसको बुदर ले जाएंगे, तो नहीं, इसको जाएगा, कोट स् कासिक फीट इसको इधर लाए ठी के इसको इधर लाएंगे तो यह आपका एक उदर आगा तो इसको इसकी आप ऐसे सकते हैं दिख्लीजीगा कासिक custody फीटा माइननस काट इसको इसको इट भरावर एक यह फर्मूला बने खक एक आपका यह हो गया दो यहां से और दो यहां से भी यहां से एक और निकलना बाकी है ठीक है एक और निकलना बाकी है तो वो क्या आपका हो जाएगा कोट स्क्वेर ठीटा कोट स्क्वेर ठीटा बराबर आपका हो जाएगा कॉसेक स्क्वेर cos x square theta minus 1 एक ही आपका ओक है ठीक तो यह आपके निकल क्या है 3, 3, 3 यह आपके 9 निकल क्या है एक फर्मला और ही आदक लिए है कि 10 theta equal to आपका होता है sin theta upon cos theta और cos theta equal to होता है cos theta upon sin theta ठीक यह आपके तो यह आपके यहां से 11-12 जो फर्मले त्यार हुए इनको जो है आप लोगों को जो है याद करना है ठीक है अब हम चलते है question के और question आपका क्या दिया हुआ है इधर देख लिएगा 1 plus sin theta और 1 minus sin theta ठीक अपान में क्या दिया हुआ है 1 plus cos theta 1 plus cos theta और 1 minus cos theta यह आपका दिया हुआ है यह एक bracket में plus आप लोगों ने यह formula पढ़ा होगा a square minus b square का क्या होता है एक bracket में a plus b और 1 में a minus b same वही formula इसमें अगर हम लगा दिते हैं तो यह क्या हो जाएगा देखी जाएगा है यहाँ पे 1 minus sin square theta यह क्या हो जाएगा 1 minus sin square theta और यह आपका क्या हो जाएगा 1 minus cos square theta अब देखेगा ध्यान से देखेगा यह formula आपको आपके कौन सा match कर रहा है इसमें कौन सा match कर रहा है देखेगा 1 minus sin square theta 1 minus sin square theta किसके बराबर हो गया cos square theta के बराबर किसके बराबर हो गया square theta ध्यान से फिर से देख़ेगा ये formula इदर आजाएगा cos theta upon sin theta है cos theta upon sin theta और σ french square theta तो ये साथ ठीटा फोक्राइब देख लिए का मान दिया वा हुए वो 7 बटे 8 दिया तो यह आपका 49 और 8 का आपका उजाएगा 64 तो 49 बटे 64 जो है आपका इस वाले पद का मान निकल के आया और दोस्तों यह वाला है और यह सेम हो गया ठीक तो यह वाला अपने आप पहले से ही लग गया तो दोस्तों आसा करता हूँ कि यह कोशन आप लोगों को समझ्ज़ में होगा चलते हैं नेक्स्ट कोशन के और फटा-फट तो यह रागला कोशन दोस्तों कोशन नमबर आपका 8 है आप लोग अपनी बुग में भी देख सकते हैं ठीक है तो इस question में क्या कह रहा है कि 3 quote A बराबर दिया है 4 तो जाज करें इसका मान जो है कैसा होगा बराबर होगा मतलब left hand side equal to right hand side आपको सिध करना है तो क्या करते हैं सबसे पहले जो है हम इसको जो है हल करते हैं तो यह आपका quote दिया है तो आपका जो quote theta होता है quote theta जो होता है आपका वो होता है आधार बटे लंब आधार बटे लंब होता है तो आधार आपका यह दिया हुआ है 4 और लंब आपका 3 दिया हुआ है तो इस त्रिभूज में अगर हम पाइथागोरस प्रमे लगाएंगे फाइतागोर मेला थूंदा तो उम्हारे का जाएगा siz किया स्क्वेर बराबर इसका मान चलना है, तो दोनों साइडों से हम चलेंगे साथ ही साथ तो 1-10 theta लंब बटे अधार तीन बटे चार तो तीन बटे में चार और यहां पर square लगा है तो हम यहां पर square लगा लेंगे यहां पर दोस्तों समझ में ना है वहां पर हमको जो है मैंसेज कर देना है मैं particular उसी question को वहीं पर समझा देंगा ठीक है तो वन प्लस अब इसका मान भी रहेगा उतना ही केवल निसानी चेंज हुआ है बराबर cos square cos square क्या हो जाएगा यह ठीटा है आधार बटे करन होता है तो चार बटे पांच चार बटे पांच का होगा आपका minus sin square sin square तो तीन बटे पांच तो तीन बटे में आपका पांच और यह हो गया इसको अब इसको solve करना है इसको केवल solve करना है और जो है आपका इधर का पद और इधर का पद बराबर ना चाहिए तब यह आपका जो है सही रहेगा अनित्था सही नहीं रहेगा ठीक है तो वन माइनस तीन तरीके नो अपांच तो यह आपका तीन का और यह चार का ठीक यह इसको का से प्लस रहेगा लेकिन 9 बटे 16 यह आपका 16 बटे 25 माइनस 9 बटे 25 ठीक यह हो गया अब यहाँ पर देख लिए गा यह जागा 16 माइनस 9 और भाग में 16 ठीक यह 16 माइनस 9 भाग में 16 और यह 16 प्लस 9 यह देख नहीं रहा दोस्तों इधर देख लिए गा इधर देख लिए गा यह इधर सापका दे रहा हूँ ठीक यहाँ पर देख लिए गा तो यह 1 माइनस हो गया था 9 बटे 16 और यह 1 प्लस 9 बटे 16 बराबर कितना है 16 बटे 25 और माइनस 9 बटे 25 यह था आपका ठीक अब इसको सोल करना हमको तो यह अपका इधर जब का हर बराबर करेंगे तो यह 16 माइनस 9 होजाएगा और अपान 16 और यह 16 बटे 25 अपका एक बराबर रहेगा हर आपके बराबर है तो यह माइनस हो जाएगा ठीक है यह आपका माइनस हो जाएगा ठीक तो यह 16 से यह 16 आपका cancel हो गया ठीक तो बचा क्या आप नई लाइन से है यह आपका 16 से 9 कम करेंगे तो बचाएगा 7 और यह 25 ठीक बराबर में 16 से 9 कम करेंगे तो कितना हो जाएगा 25 वटे 25 तो आपका दोनुस आइड है मतलब LHS equal to RHS ठीक है LHS into LHS बराबर आपका किसके है RHS के है इस पकार से हमारा सिद्ध होता है कि यह आपका बराबर या सत्य है चलते हैं next question के वो तो यह आपका आगला question Question number 9 है 9 में आपके 2 question दिये हुए है 9 में आपके 2 question दोस्तों दिये हुए है लेकिन इन में से मैं एक question लगाऊँगा और एक आप लोगों को लगाना पड़ेगा तो देख लिएगा त्रिभूज A, B, C में कोण B समकोण है सबसे पहले हम एक त्रिभूज बना लेंगे और यह B आपका समकोण है B समकोण है और यह A हो गया B और यह C कहरा है कि 10 A बराबर एक बटा रूट 3 ठीक है तो इसका मदलब यह हो गया कि 10 ठीटा बराबर दोता है लंब बटे आधार तो लंब आपका क्यों हो जागा एक और अधार रूट 3 तो एक रूट 3 यह हो गया अब मान हमको निकालना है इसका तो पाइथा गोरस प्रमे लगा देंगे सबसे पहले तो त्रिभूज A, B, C में पाइथा गोरस प्रमे लगाने पर ठीक है तो A, C A, C का स्क्वेर बराबर क्या आपका हो जाएगा रूट 3 का स्क्वेर प्लस 1 का स्क्वेर यह आपका 3 और यह 1 रहेगा यह टोटल हो गया आपका कितना? 4 यह आपका A, C स्क्वेर निकला यदि हम A, C बराबर निकालेंगे तो इसका isquare हो जाएका। वोफ हिंद लगजािएगा और 2 निकलका आएगा तो यह कॉश्चन वारत हमाण निकलना है, इस question का तो को जो हिए हम यहां पर लिख लेते हैं साइन डिए्रेक्ट हमान अब यह हो गया इसके लिए आपका जो कोड़ यह आपका होगा इसके लिए आपका जो आधार है यह वाली बुज़ा हो जाएगी यह ध्यान रखना आप लोगो जो कॉसी होगा इसके लिए जो है लंब यह हो जाएगा और आधार ही हो जाएगा तो इसका भी आपका एक बटे दो होगा, एक बटे दो होगा ये दोस्तों अभी समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग पिछली क्लास हमाई देख लेंगे तो वहाँ से आप लोग समझ जाएंगे कैसे लंब और आधार चेंज होता है ठीक है, प्लस का निसान है तो प्लस, ठीक है, कॉस ए कॉस है, अब आपका ये हो गया तो कॉस ए के लिए आधार आपका ये रहेगा, तो रूट थिरी बाइ टू इंटू साइन सी अब साइन सी यहां पे चले आएंगे तो उसके लिए लंब आपका ये हो जाएगा तो रूट थिरी बाइ 2 prise 3Y, क्या हजएगा 2 हो जाएगा, ठीक, अब इसको Solo करना है, तो यह आपका हो जाएगा 1 बटे 4 minus यह आपका, sorry, plus 3 बटे 4, ठीक तो यह आपका 1 और 3 हो जाँगा 4, तो 4 और 4 बटे क्या हो जाएगा तो शे निकल के, आपका निकल के मान आया किसका यह मन आपका निकल क्या है यह साइने इंटू कॉस C प्लस इंटू साइन सी तो यह आपका अगिला क्यूंच रहा क्यों नमबर दस आपका है तरभुज प्प्क्यू अर में तो सबसे पहले तरभुज अमाने लिते हैं इह ठीक है में आपका Q समकोड है तो क्यूँ आपका समकोड है और क्याँ P R देखिगा देखिएगा फिर से देखिएगा P R प्लस Q R ये 25 आपका है ये आपका 25 है और P Q 5 सेंटिमीटर तो ये आपकी 5 सेंटिमीटर है अब देखेगा यापे ध्हान से इसको हम अगर x माल लेते हैं इसको x माल लेते हैं तो यह आपकी बुज़ा कितनी हुजाएगी 25-x 25- देखो कैसे यह आपका PR है तो यह आपका PR और QR हमने माल लिए यह आपकी QR x माल लिए तो यह 25 हो गई तो PR अबराबर 25-x ठीक है यह हमने माल लिए एक माल लिए अब पाइथागोस प्रमेस से हम क्या करेंगे सबसे पहले इन बुज़ाओं को निकलते हैं ठीक है तो निकलते हैं त्री बुज PQR PQR में पाइथागोस प्रमें ठीक है यह आपको करना ही है तो PR का स्कूर प्लस PQ का स्क्राइर प्लस RQ य haircut का स्क्राइर ठीक तो propor 25 Minus X Square और PQ आपका इफा 500 तो 5 का स्क्राइरpower QR आपका इफार एक्स acoustic हमको मान किसका निकलना है X का मान निकलना है ठीक है याद रखना है X का मान निकलना है 625 625 Plus X स्क्राइर minus 2 क्या होता है टू इंटू एंटू बी तो पचीस इंटू एक्स यहां पर फार्मुला आपका A-B का दोस्तों खुला है ठीक है A-B का आप लोग खोल लोगे इसके बाद यह आपका 25 और प्लस एक्स इसको ध्यान दीजीगा यह आपका दोनों तरफ सेम है तो यह आपका तो यह आपका इधर 25 आपका कितना है पचीस है तो अगर हम उधर ले जाएंगे तो यह आपका क्या हो जाएगा पहले इसको आपर देख लिएगा यह आपका माइनस का 50 X और बराबर में 25 यह पहले से दिया हुआ है और यह 625 अब क्या करेंगे कम कर लिएगा तो यह आपका 600 वो भी माइनस का माइनस से माइनस कैंसल हो गया अब क्या करेंगे यक्स बराबर आपका क्या हो जाएगा 600 अपान पच्यास यह आपका निकल क्याएगा बारा तो यह वाली जो घुजा है यह बारा निकल क्या है किन्दे निकल क्या है बारा न को क्या चाहिए अब तुम्हारा question ही solve हो गया यहाँ पे देख लिए एक सबसे पहले sin p sin p चाहिए cos p चाहिए और tan p चाहिए इनके मान आपको चाहिए थी तो यह आपका sin p का मान कितना हो जाएगा 12 बटे 13 लंब बटे कर्ण 12 बटे 13 cos p का मान आधार बटे कर्ण आधार बटे कर्ण तो 5 बटे 13 तो यह हो गया आपका 5 बटे 13 और tan p 12 बटे 5 12 बटे 5 तो यह आपके तीनों मान निकल क्या गए एक बाद फिर से देख लिएगा क्या क्या हमने किया तो सबसे पहले इस त्रिभुज को बनाया हमने और यह वाली जो बुझा है उसको हमने मान लिया उसको हमने क्या कर गया मान लिया तब यह आपकी 25 माइनस एक सब्सक्राइब बताया मैंने यह आपके किस प्रकास से हुआ ठीक है इसके बाद पाइथा को प्रमेस त्रिभुज में लगा दी पाइथा को प्रमेस लगाने के बाद हमने एक स कमान निक ala और यह सकमान निक यह सो गया और यह भुए उसके का मान नकला यह चलते है नेक्सट कॉश्चन के बचापाट दोस्तों यह कुछ कॉश्च है आपका लाश्ट कोश्चन सब्साइब एक से कम नहीं नहीं रहता है, तो यह आपका असत रहेगा, कैसे कम नहीं रहता है, अभी आपका कई बार मैंने फिगर बनाया था, तो यहाँ पे आपका 4, 3 और यह पांची स्वतार से आया था, या फिर 12, 5 और 13 करके आया था, तो 10 ठीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे, लंब बटे अ तो यह आपका जो है एक से कम नहीं होगा, ठीक है, तो इस पकार से पहला जो आपसन है वो हमारा गलत से दोता है, ठीक है, दूसरा क्या है, कौण A के लिए, किसी मान के लिए से के बराबर जो है, पांच बटे बारा हो सकता है, हाँ, ये हो सकता है, चूँकि हमने कई बार करा सकता है इसे बास है आपके दिया है कि को स कौед एक टोone के लिए प्रियुक्त एक संचिपत रूप है तो ये असत्य दोस्तों arrow होता है 21 स्के लिए प्रियुक कियाता है को से के लिए प्रियुक है तो यह आप तो सहिरा और यह आपका शज değ quiet कट हो गया इसके बाद कोटे और कोट और ए का गुणन फर होता है मतलब यह जो कोटे होता है यह कोट और ए का गुणन फर होता है तो यह ऐसा